परिक्छेद चार दस्मलो दो तो मक्छरम परमम भीरितब्यम तो म अश्य विश्वस्य परम निधानम तो म अब्ययः शाश्वत धर्म गोप्ता सनातन तो म पुरुषः मतवमे सनातन तो म पुरुषः मतवमे पांच पचे हैं भक्त लोग अपने अपने घर चले गए सिर्फ मास्ठर और नरेंद्र रह गए नरेंद्र मुहाद धोने के लिए गए मास्ठर भी बगीचे में इधर उधर घूनते रहे थोड़ी देर बाद कोठी की भगल से हंस तालाब की ओर जाते हुए उन्होंने देखा कि तालाब की धक्चेड तरफ वाली सीड़ी के चबूतरे पर स्री रामकृश्ण खड़े हैं और नरेंद्र भी हाथ में गड़ुआ लिये खड़े हैं स्री रामकृश्ण कहते हैं देख और ज़्यादा आया जाया करना तुन्हे हाल ही में आना शुरू किया है न पहली जान पहचान के बाद सभी लोग कुछ जादा आयजया करते हैं जैसे नया पती नरेंद और माश्टर हसे क्यों आएगा नहीं नरेंद बुर्म समाजी लड़के हैं हसते हुए कहा हाँ कोशिश करूँगा फिर सभी कोठी की रड़ा से स्री रामकृष्ण के कमरे की ओवराने लगे कोठी के पास स्री रामकृष्ण ने माश्टर से कहा देखो किसान बाजार से बैल खरिदते हैं वे जानते हैं कि कौन सा बैल अच्छा है और कौन सा बुरा वे पूँच के नीचे हाथ लगा कर परखते हैं कोई कोई बैल पूँच पर हाथ लगाने से लेट जाते हैं वे ऐसे बैल नहीं खरीते पर जो बैल पूँच पर हाथ रखते ही बड़ी तेजी से कूट पड़ता है उसी बैल को वो चिन लेते हैं नरेंद्रिसी बैल की जाती का है भीतर खूप तेज है या कहकर स्री रामक्रिष्ण मुस्कुराने लगे फिर कोई कोई ऐसे होते हैं कि मानू उनमें जान ही नहीं ना जोर है ना द्रिड़ता संद्या हुई स्री रामक्रिष्ण इस और चिंतन करने लगे उन्हों नमाश्टर से कहा तो मुझा कर नरेंदर से बात चीत करो और फिर मुझे बताना कि वह कैसा लड़का है आरती हो चुकी मास्टर ने बड़ी देर में नरेंदर को चांदनी की पश्चीम तरफ पाया आपस में बात चीत होने लगे नरेंदर ने कहा कि मैं साधारन ब्रह्म समाजी हूँ कॉलेज में बढ़ता हूँ इत्यादी रात हो अब मास्टर घर जाएंगे पर जाने को जी नहीं चाहता इसलिए नरेंदर से बिदा होकर वे फिर स्री राम कृष्ण को ढूंडने लगे उनका गीत सुनकर मास्टर मुख्द हो गए है जी चाहता है कि फिर उनके स्री मुख्द से गीत सुने ढूंटे हुए देखा कि काली माता के मंदिर के सामने जो नाटे मंडब है उसी में स्री राम कृष्ण अकेले टहल रहे है मंदिर में मूर्ती के दोनों तरफ दीपक चल रहे थे बिष्टर तनाटे मंडब में एक लाल देन चल रही थी रोशनी धीमी थी प्रकास और अंधेरे का मिश्रण सच्दीग पढ़ता था मास्टर स्री राम कृष्ण का गीत सुनकर मुख्द हो गए है जैसे साप मंतर वक्त हो जाता है अब बड़े संकोच से उन्होंने स्री राम कृष्ण देव से पूचा क्या आज फिर गाना होगा स्री राम कृष्ण जरा सोच कर कहा नहीं आज अब नहोगा या कहते ही मानूं उन्हें फिर याद आई और उन्होंने कहा में बलराम के घर जाओंगा तुम भी आना वहाँ गाना होगा माश्टर आपकी जैसी आज्ञा स्री राम कृष्ण तुम जानते हो बलराम बसु को माश्टर जी नहीं स्री राम कृष्ण बलराम बसु बोस पाड़ा में उनका घर है माश्टर जी मैं पूछ लूँगा स्री रामकृष्ण मास्टर के साथ टहलते हूए अच्छा तुमसे एक बात पूछता हूँ मुझे तुम क्या समस्ते हो मास्टर चुक रहे स्री रामकृष्ण भीर से पूछ तुम्हे क्या मालूम होता है मुझे कितने आने ग्यान हुआ मास्टर आने की बात तुम्हें नहीं जानता पर ऐसा ग्यान या प्रेम भक्ति या विश्वास या वैराक्य या उदार भाव मैंने और कहीं कभी नहीं देखा स्री रामकृष्ण हसने लगे इस बात चीत के बात मास्टर प्रणाम करके भिदा हुए भाटक तक जाकर फिर कुछ याद आई उल्टे पाउं लोट कर फिर स्री रामकृष्ण देऊ के पास नाट्यमंडग में हाजिर हुए उस धीमी रौसनी में स्री रामकृष्ण अकेले टहल रहते नेशंग जैसे सिंग बन में अकेला अपनी मौष्ण में फिरता रहता है आत्मा राम और किसी की अभेक्षा नहीं बिसमित होकर मास्टर उन महापुरुस को देखने लगे स्री रामकृष्ण मास्टर से क्यों सी फिर क्यों लोटे मास्टर जी वे अमीर आदमी होंगे शायद मुझे भीतर न जाने दे इसलिए सोच रहा हूँ कि वहाँ न जाओंगा यहीं आकर आपसे मिलूँगा स्री रामकृष्ण नहीं जी तुम मेरा नाम ले न कहना कि मैं उनके पास जाओंगा बस कोई भी तुम्हें मेरे पास ले आएगा जैसी आपकी आज्या कहकर मास्टर न फिर पर नाम की और वहाँ से बिढ़ा हुए रामकृष्ण शेर ćणा हुए जय जय रामकृष्णा शरन्या जय जय रामकृष्णा शरन्या।